गुड मॉर्निंग छात्रों, मैं व्यावसायिक शिक्षक दीपक सिंह आपका आ, ये आपका लास्ट चैप्टर है paper 1 Tarang aur Dhwani का Sidhant में, जिसमें डॉपलर साहब का लास्ट चैप्टर है डॉपलर इफेक्ट। ये ध्वनि पर आधारित है और इसमें आपका मतलब डॉपलर का जो अनुप्रयोग और डॉपलर सिद्धांत क्या है, आइए इसको देखते हैं। बहुत आसान है ये। जब जैसे कि मान लीजिए आप ट्रेन पे खड़े, प्लेटफॉर्म पे खड़े हैं, तो ध्वनि स्रोत हुआ आपका इंजन और आप एक श्रोता हुए, तो ऐसी दशा में जब ध्वनि की और श्रोता में जब गति होती है, तो जब श्रोता ध्वनि के पास जाए या ध्वनि श्रोता के पास जाए, और या ध्वनि चल रही हो श्रोता स्थिर हो, या श्रोता चल रहा हो ध्वनि स्थिर हो और आवाज़ निकल रही हो, तो ऐसी स्थितियों में जो है हमें आपेक्षिक गति जब होती है हमारी ध्वनि और श्रोता के साथ, तो ऐसी आपेक्षिक गति में आ, हमें जो आभा ध्वनि की आवृत्ति बदलती हुई प्रतीत होती है। आप ध्यान देंगे कि जब आप ट्रेन दूर जा रही है तो आवाज़ धीरे सुनाई देगी, जब आप पास आ रही तो आवाज़ तेज़ सुनाई देगी। तो इसी आपेक्षिक गति के कारण जो है ध्वनि में और परिवर्तन होता है श्रोता में और स्रोत में। तो इसे 1842 में डॉपलर साहब ने इसको खोजा, इसीलिए इसको डॉपलर इफेक्ट नाम दिया गया। और दैनिक जीवन में इसका बहुत उदाहरण है। जैसे आप वही प्लेटफॉर्म पर आप खड़े हो जाइए, ट्रेन आ रही हो तो आपको आभासी आवृत्ति सुनाई देगी, जब ट्रेन आपसे दूर जाने लगेगी तब भी सुनाई देगी। और दो उदाहरण और मिल जाएँगे, जब आप ट्रेन की तरफ दौड़ने लगें या ट्रेन के साथ दौड़ने लगे, तो दोनों चार दशाएँ बनेंगी। तो चार दशाओं में ये एक पूछ देता है कि जैसे श्रोता भी गतिमान है और ध्वनि स्रोत स्थिर है तो उसका व्यंजक लिखिए, या कुछ लिख देगा ध्वनि स्रोत गतिमान है और श्रोता स्थिर है उसका व्यंजक लिखिए। जैसे ही व्यंजक लिखिए तो ध्वनि स्रोत गतिमान है, चल रहा है, ट्रेन चल रही है, आप स्थिर हैं, तो ऐसी दशा में व्यंजक क्या बनेगा? तो जो व्यंजक सूत्र बनेगा वो सूत्र आपका जो आभासी आवृत्ति, यन तो आपकी आवृत्ति और यन डैश आपकी आभासी आवृत्ति होगी। तो ये आभासी आवृत्ति श्रोता गतिमान है, श्रोता स्थिर है मान लीजिए, तो जब आ, ये इसकी आभासी आवृत्ति बनेगी जब आपका एन डैश बराबर N V upon V minus V, V माने वेलोसिटी है और ये श्रोता की चाल है, जो स्रोत है आपका ध्वनि स्रोत, और तो ये यहाँ माइनस रहेगा जब वो पास आ रहा होगा, आपकी ट्रेन आपके पास आ रही है, तो ये इसका व्यंजक हुआ। और यहीं जब ध्वनि स्रोत दूर जा रहा है, श्रोता से दूर जा रहा है, तो नीचे प्लस कर दीजिए, तो ये प्लस हो जाएगा। तो ये हमेशा आभासी आवृत्ति जो नॉर्मल आवृत्ति है उससे ज़्यादा रहेगी। और जब ये कब कब ये होगा, जब वो आपसे पास आ रहा होगा तब ये एन डैश ज़्यादा होगा, और जब दूर जा रहा होगा तो ये एन डैश कम होगा एन से। ये हमेशा याद रखिए, पास जाने में दूर जाने में। तो एक कंडीशन तो ये बन जाती है, एक आध कंडीशन का पूछ लेता है आपसे। और जब दोनों गतिमान हैं, ध्वनि भी गतिमान है, श्रोता भी गतिमान है, तो जब दोनों गतिमान हैं एक ही दिशा में जा रहे हैं, जैसे ये वी एस श्रोता जा रहा है, वी वी ओ मतलब जो ऑब्जेक्टिव सुनने वाला जा रहा है, ये सोर्स जा रहा है, वी एस मतलब जो ट्रेन जा रही है, तो ध्वनि की दिशा इधर ही रहेगी। तो ऐसी दशा में सूत्र आपका एन डैश बराबर N V minus V O और वी माइनस वी एस, ये आपको लिखना रहता है। प्रकाश में भी डॉपलर का प्रभाव है आपका, आप देखें तो ध्वनि की तरह प्रकाश की तरंगे भी हैं, और ये प्रकाश ध्वनि में डॉपलर का कहीं ज़्यादा महत्व है और प्रकाश में भी इसका महत्व बहुत है। और इसमें आप जो है एक डॉपलर विस्थापन जिसे कहते हैं, डॉपलर विस्थापन क्या होता है, तो delta lambda dash lambda minus lambda dash. तो ये लैम्डा आभासी तरंग दैर्ध्य है और वास्तविक तरंग दैर्ध्य तरंग का प्रकाश का यह लैम्डा है, तो लैम्डा माइनस लैम्डा डैश को हम डॉपलर विस्थापन कहेंगे। और यह प्रकाश में भी ध्वनि की तरह से डॉपलर का प्रभाव प्रभावी होता है। उसके बाद आते हैं इसका अनुप्रयोग कहाँ है। अनुप्रयोग में देखिए विमान और बन जो पनडुब्बी होती हैं, रडार से उसको भेज के इन्हीं तरंगों से अब आवृत्ति से हम पता लगाते हैं कि हमारा दुश्मन कहाँ है। कृत्रिम उपकरण जो आपके ऊपर छोड़े गए हैं उसमें भी इसका उपयोग होता है। तार और तारे और गैलेक्सी का अनुमान लगाने में इसका होता है। विश्व प्रसार सिद्धांत क्या है, एक ये छोटा सा टॉपिक ये टिप्पणी दे सकता है। तो ये 10 लाख मंदकनी मंदाकिनियाँ गैलेक्सी आपके ब्रह्मांड में हैं और इसको खगोल शास्त्री थे हब्बल साहब, जिनकी दूरबीन भी हब्बल दूरबीन है, इन्होंने जो है इसका इस पर प्रयोग किया और बहुत देखा इन्होंने कि गैलेक्सी जो है हमसे दूर भाग रही हैं, दूर जा रही हैं। और खगोल शास्त्री हब्बल साहब ने दूरस्थ जो दूर जा रही हैं उनसे प्राप्त लाल विस्थापन प्रदर्शित किया। अतः इससे यह सिद्ध हुआ कि मंदाकिनियाँ हमसे दूर भाग रही हैं, क्योंकि लाल रंग में तरंगदैर्ध्य ज़्यादा होती है तो वो दिखाई देता है स्पष्ट, इसलिए आप लोग ट्रैफिक में भी लाल रंग देखते होंगे। तो ये इसी लाल रंग को पकड़ा और इससे देखा कि मंदाकिनियाँ हमसे दूर भाग रही हैं, तो इससे ये सिद्ध किया कि मंदाकिनियाँ दूर भागने की चाल, तो एच बराबर वी बराबर एच आर, आर दूरी हो गई और एच हब्बल का नियतांक हो गया और वी जो है हमारा वेग हो गया। इसे हम हब्बल का नियतांक भी कहते हैं, अक्सर पूछ लेता है। और इसलिए विश्व की आयु भी अगर हम देखें तो अगर पूछे आपसे तो टी बराबर टाइम बराबर एक बटा एच हब्बल नियतांक, ये आपका वास्तविक आयु दी गई है। बिग बैंग सिद्धांत क्या है? बिग बैंग सिद्धांत देखिए, बहुत जब पहले हमारा ब्रह्मांड रहा होगा तो वो टूटा होगा और करीब 20 लाख साल पहले यह असंख्य भागों में विघटित हो गया। इसी घटना को हम बिग बैंग कहते हैं और ये चारों तरफ मंदाकियों के रूप में फैल गया और वो भाग रही हैं। इसी को हम बिग बैंग सिद्धांत कहते हैं। अब ये चैप्टर हमारा दोस्तों ख़त्म होता है और इसमें जैसे एक एक नंबर का सवाल, डॉपलर प्रभाव सत्य है ध्वनि और प्रकाश के लिए। और यदि यात्री रेलगाड़ी में बैठा इंजन सीटी बजा रहा है तो यात्री द्वारा वास्तविक आवृत्ति कौन सी होगी? लगभग बराबर होगी क्योंकि दोनों एक साथ एक स्पीड से चल रहे हैं, इसलिए आभासी आवृत्ति उनमें नहीं होगी। और फिर उसके बाद छोटे सवाल में और देख लें आप तो आ, मैं इसको पेज में भी दे देता हूँ। डॉपलर संबंधी प्रकाश स्रोत तथा प्रत्येक सापेक्ष गति के कारण प्रकाश की तरंगदैर्ध्य प्रेक्षित आभासी परिवर्तन डॉपलर विस्थापन कहलाता है। ये एक परिभाषा भी है आपकी। तो इस तरह से छोटे छोटे सवाल आते हैं इसके अंदर। वही डॉपलर को आप प्रभाव से आप क्या समझते हैं, डॉपलर प्रभाव को समझाइए, डॉपलर विस्थापन से आप क्या समझते हैं, इसकी व्याख्या कीजिए। अभी ऊपर ही एक लाइन में परिभाषा हो गई इसकी। और ये इस पर अक्सर सवाल पूछ देता है और एक आध सवाल जो है आपके न्यूमेरिकल भी आ जाते हैं इसके अंदर। तो वो न्यूमेरिकल सवाल वही आभासी आवृत्ति पर रहते हैं, छोटे ही छोटे रहते हैं। और आप इनको अगर आप देखना चाहें तो एक आध सवाल आप देख भी सकते हैं जो इन छोटे सवाल हैं। और इसको पेज में भी देते हैं हम, पेज से ही आप देखने का छोटे सवाल, और वैसे बहुत ही कम ही इसमें सवाल आते हैं। जैसे ये है किसी तारे की प्रकाश की तरंग दैर्ध्य इतनी है, एंगस्ट्राम माने होता है दस घाते माइनस दस मीटर, और उसकी तरंग दैर्ध्य इतनी है, पृथ्वी के सापेक्ष वेग ज्ञात कीजिए, तो वही डॉपलर विस्थापन आप निकला निकालेंगे, lambda minus lambda dash, angstrom में है दस घाते टेन है माइनस, इसकी सबसे छोटी इकाई होती है दूरी की, और लैम्डा बराबर डेल्टा लैम्डा बराबर लैम्डा वी अपॉन सी, पृष्ठ के सापेक्ष तारे का वेग, ये वेग पृष्ठ के सापेक्ष तो तारे का वेग, ये सूत्र बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसको वी इधर कर लीजिए, लैम्डा डैश बटा लैम्डा गुणे सी करिए, सैंतीस बटा सैंतीस सौ एंगस्ट्राम, तीन गुणे दस घाते आठ मीटर पर सेकेंड, ये कट गया। एंगस्ट्राम जो होता है आपका, एंगस्ट्राम एंगस्ट्राम कट ही जाएगा, तो इसलिए सीधे सीधे उत्तर आपका आ जाएगा। तो दस मिनट से ज़्यादा हम वीडियो को करना भी नहीं चाहते छात्रों। अब ये दूसरा कक्षा ग्यारह से शुरू करेंगे, ये तो कक्षा बारह की बुक है आपकी, और कक्षा ग्यारह से हम शुरू करेंगे अब कल से, संडे या मंडे से, विद्युत तथा चुंबक का सिद्धांत। विद्युत क्या है, चुंबक क्या है, ये आप लोगों ने हाई स्कूल में पढ़ा है। बारह में चार चैप्टर हैं, ऐसे ही ग्यारह में भी चार चैप्टर होंगे। आज हमारा paper वन ख़त्म होता है। कुछ लोगों को समझने में जैसे दिक्कत नहीं आती हमारे, हो सकता है वीडियो से वैसे, तो पेज मैं दे ही देता हूँ, पेज के साथ भी थोड़ा समझें और कभी-कभी क्वेश्चन फ़ोन करके पूछ भी लिया करें, क्योंकि ये फिजिक्स ही है, थोड़ा हल्की फिजिक्स है, हाई स्कूल की कोई भी बता सकता है इसको आपके गांव के आसपास। फिर भी मैं अपने तरफ से आपको देता हूँ कि आप अपना इसमें हमसे पूछ सकते हैं फ़ोन से भी। मेनी मेनी thanks छात्रों।